Patna में आधी रात को कई Hotel में चेकिंग अभियान किया गया है। तस्वीरों में देखिए कि किस तरीके से आए दिन जिस तरीके से आपराधिक घटनाएं लगातार बढ़ी है Patna में, उसको देखते हुए भी कई Hotel में चेकिंग अभियान किया गया है। जो लोग कमरे में ठहरे हुए हैं उससे पूछताछ की जा रही है और उनके सामानों को भी चेक किया जा रहा है। 20 तारीख को महामहिम राष्ट्रपति का आगमन होना है, उससे पहले कड़ी सुरक्षा के बीच Patna को देखा जा रहा है। Patna के कई ऐसे इलाकों में पूरी तरीके से चौकसी बढ़ा दी गई है और रात के वक्त, आधी रात के वक्त Hotel में पूरी तरीके से चेकिंग अभियान लगाया गया। Patna के कोतवाली थाना अंतर्गत कई Hotel जो चल रहे हैं उसमें चेक किए गए हैं और बुद्धा कॉलोनी थाना अंतर्गत जो Hotel चल रहे हैं उसमें पूरी तरीके से पूछताछ की गई है और चेकिंग किया गया है। जो लोग रूम में, कमरे में रह रहे थे उससे पूछताछ की गई है, उनके सामानों को चेक की गई है कि कोई ऐसी अप्रिय घटना ना घटे। इसको लेकर खास तौर पर Patna Police के लिए बड़ी चुनौती है, क्योंकि आए दिन जिस तरीके से आपराधिक घटनाएं बढ़ी है और हाल के दिनों में जम्मू कश्मीर में आतंकी हमले हुए हैं और बिहारियों को मौत के घाट उतारा गया है, इसको भी देखते हुए खास तौर पर क्योंकि राष्ट्रपति का आगमन होना है 20 तारीख को और Patna एयरपोर्ट से लेकर कई उनके कार्यक्रम रखे गए हैं Patna में और विशेष विमान है उससे आगमन होगा और उसके बाद सीधे राजभवन जाएंगे और राजभवन के बाद जो है उनके कई कार्यक्रम रखे गए हैं Patna में, हो चाहे वो Patna के महावीर मंदिर की बात कर ले या बात कर ले Patna साहिब गुरुद्वारा की बात कर ले, तमाम जगहों पर महामहिम राष्ट्रपति का कार्यक्रम है। और उसके बाद जो है शताब्दी समारोह है 21 तारीख को विधानसभा का और उसमें शामिल होंगे और कई सांस्कृतिक कार्यक्रम भी रखे गए। तो इसके मद्देनज़र Patna Police के लिए बड़ी चुनौती है, उसके ख्याल से साफ तौर से ये चेकिंग अभियान किया गया है और चेकिंग अभियान के दौरान कोई अप्रिय घटना ना हो और कोई ऐसे संदिग्ध व्यक्ति जो है वो नहीं पकड़े गए हैं। तो ये तस्वीर देखिए कि किस तरीके से Patna के कई ऐसे होटलों में चेकिंग अभियान किया गया है। Hotel मालिक और मैनेजर से पूछताछ की गई है कि कोई ऐसे व्यक्ति जो है यहाँ पर तो ठहरे हुए नहीं है, उनके जो रूम में ठहरे हुए हैं उनके आइडेंटिटी प्रूफ चेक किए जा रहे हैं, पूरे लिस्ट चेक किए गए हैं और उसके बाद ही Police जो है आधी रात को ये चेकिंग अभियान किया गया है। क्योंकि खास तौर पर बात करें तो महामहिम राष्ट्रपति के आगमन से ठीक पहले ये तमाम चीज़ें की गई है, जिसको लेकर जो कोतवाली थाने प्रभारी सुनील सिंह हैं उन्होंने थोड़ी बहुत मीडिया को जानकारी दी है और वो भी क्या कुछ कह रहे हैं ज़रा वो हम आपको सुनाते।
चेकिंग है और रूटीन चेकिंग में वीआईपी आ भी रहे हैं तो वो भी हो जाएगा।
को खंगाला जा रहा है होटल के।
हाँ, हर एक कमरे को
कोई संदिग्ध व्यक्ति वस्तु की बरामदगी?
अभी तक नहीं।
तो आपने साफ तौर से सुना कि Patna में आगमन होना है महामहिम राष्ट्रपति का, इसको लेकर खास तौर पर सुरक्षा के मद्देनजर देखते हुए ये चेकिंग किए गए हैं। और आए दिन लगातार जिस तरीके से आपराधिक घटनाएं Patna में बढ़ी है, उसके भी ख्याल से इसे चेक किया गया है कि कोई ऐसे संदिग्ध व्यक्ति तो Hotel में नहीं ठहरे हैं जिसके वजह से कोई अप्रिय घटना ना हो जाए। तो Patna Police के लिए बड़ी चुनौती है और राष्ट्रपति के आगमन से पूरी तरीके से सुरक्षा व्यवस्था चाक चौबंद कर दिए गए। तमाम ऐसी खबरों के लिए आप बने रहे The HD News के साथ और देखते रहें The HD News.